हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, कसकाय, कैसे हैं आप सभी? जी हाँ, मेरा नाम है Aditya Rai और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का वापस से आपके ही चैनल पे, that is Unacademy CLAT। और यहाँ पर जो बच्चों के मन में एंजाइटी आ रही है, जो सवाल आ रहे हैं, वो सारी चीज़ें जो आप लोगों को आखिरी वक्त पे थोड़ी सी तकलीफ दे रही है, उन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर जो है डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ, आज का टॉपिक जो है वो ये है कि जो आपका एग्जामिनेशन का दिन है, उस दिन आपको टाइम मैनेजमेंट जो है वो किस प्रकार से करना है, किस समय आपको किस सेक्शन को करना चाहिए और किस सेक्शन में आपको कितना समय देना चाहिए, ये सारे के सारे सवालों के जवाब आज आपको इस सेशन में ज़रूर मिलने वाले हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश रहेगी कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do hit that subscribe button, and अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, कमाल करते हो यार, जल्द से जल्द वो लाइक बटन पे क्लिक कर दीजिए ताकि हम और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंच सके। चलिए, तो सबसे पहले जो आपको इस चीज़ के बारे में जानना है वो ये है कि सबसे पहली चीज़, आपके पास 120 मिनट होंगे। जी हाँ, याद रखिएगा, ये मैंने पहले भी कहा है, ये मैं अभी भी बता रहा हूँ और मैं ये आपको जो अगले साल बच्चे एग्जाम देंगे उनको भी बताता रहूँगा दैट जैसा कि चक दे इंडिया मूवी में कहा जाता है कि ये 90 मिनट, ये 90 मिनट जो है वो आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। वैसे ही मैं आज आपको यहाँ पर ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये 120 मिनट, ये जो 120 मिनट हैं ये आपके पास हैं और ये 120 मिनट आपसे आपके जीवन में कोई नहीं छीन सकता। एक बार जब आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर पहुंच जाएंगे तो आप चाहे कुछ भी हो जाए 120 मिनट्स के बाद ही बाहर निकलेंगे। भले ही आप ये कह दें कि मेरा एग्जामिनेशन हो गया है और मैंने सारे के सारे क्वेश्चंस का आंसर करेक्ट दिया है, ये मुझे पता है, इसके बावजूद आपको जो है केवल और केवल अंदर, अ, बाहर जाने दिया जाएगा आफ्टर 120 मिनट्स। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ? ये बताने के पीछे जो कारण है वो ये है कि, या राजा, रादर जो मंशा है वो ये है कि आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि ये 120 मिनट जो है ये आपके पिछले 2 साल की मेहनत का कल्मिनेशन पॉइंट है। ये वो समय है जहां पर आपको जीवन भर में आपने जितना भी ज्ञान अर्जित किया है वो सब कुछ यहां पर लगाना है एंड ये 120 मिनट आपसे कोई नहीं छीनेगा। इसलिए इस चीज़ को कैसे प्लान किया जाए ताकि मोस्ट इफेक्टिव वे में आपका जो है रिजल्ट निकल कर आए, is what is the target of this section, this session. ठीक है, बट आगे बढ़ने से पहले मैं एक और सच्चाई से आप सभी को वाकिफ कराना चाहता हूँ, और वो सच्चाई ये है कि आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला है वो एग्जामिनेशन केवल लीगल सेक्शन का नहीं है, वो एग्जामिनेशन केवल करंट अफेयर सेक्शन का नहीं है, वो एग्जामिनेशन केवल आपके क्वांटिटेटिव टेक्निक्स का नहीं है, बल्कि ये पूरा का पूरा एग्जामिनेशन जो होगा ये इन टोटल पाँच अलग-अलग सेक्शन से मिलकर बनेगा। यानी यहाँ पर आपको इंग्लिश लैंग्वेज का भी आंसर देना है, यहाँ आपको current affairs including the general knowledge उसका भी आंसर देना है, यहाँ पर आपको लीगल रीजनिंग का भी आंसर देना है और साथ ही साथ logical reasoning and quantitative techniques, इन सभी के जवाब आपको यहाँ पर देने अनिवार्य हैं। मैं ये चीज़ आपको क्यों बता रहा हूँ, तो इस चीज़ के पीछे जो कारण है वो ये है कि कई बच्चे जो होते हैं वो फेवरेटिज्म के चक्कर में, फॉर एग्जाम्पल अगर उनको लगता है कि उनको लीगल सब्जेक्ट क्योंकि आदित्य भैया ने बहुत अच्छा पढ़ाया है, करंट अफेयर्स उन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है, या फिर क्वांटिटेटिव टेक्निक के लिए उन्होंने इस बार मेहनत कर रखी है, तो वो अपना ज़्यादातर समय जो है वो यहाँ पर ही व्यतीत कर देंगे। बट that is something जो मैं आपको कभी सजेस्ट नहीं करूँगा। आपको हमेशा ये चीज़ अपने ध्यान में रखनी है और इसको बहुत अच्छे से अपने जहन में उतारना है कि जो भी चीज़ हम यहाँ पर कर रहे हैं उसमें आपको पाँचों सेक्शंस पे टेस्ट कर किया जाएगा। It is not so कि केवल एक या दो या तीन सेक्शंस में टेस्ट किया जाएगा। इसीलिए आप किसी भी एक सेक्शन को पीछे छोड़ना अफोर्ड भी नहीं कर सकते। इसलिए मैं कह रहा हूं, जब आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करें तो इस चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड तरीके से, इस चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा सोच समझकर आप आगे बढ़ें कि आपको सारे के सारे सेक्शंस कवर करने हैं। ऐसा मत करिएगा कि फेवरेटिज्म के चक्कर में आप केवल और केवल एक ही सेक्शन जो है उसको कवर करें और बाकी सेक्शन जो है उनको पीछे रहने दें। अब जो मेरे द्वारा सजेशन होगा वो ये है, वैसे अगर देखा जाए तो आपकी कुछ स्ट्रेंथ्स होंगी और आपके कुछ वीकनेसेस होंगी। स्ट्रेंथ्स का मतलब हर बच्चे का कोई ना कोई फेवरेट सब्जेक्ट होता है जिसको उसने साल भर बहुत अच्छे से पढ़ा होता है और उसकी वजह से उसको पता होता है कि यार ये तो मेरी स्ट्रेंथ है, इसमें तो मैं बहुत अच्छा स्कोर कर ही लूंगा। वेर एज कुछ वीकनेसेस होती हैं, फॉर एग्जाम्पल कुछ बच्चे होते हैं उनको जो है अ, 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 जो क्वांटिटेटिव टेक्निक्स है वो अच्छे से नहीं आता, कुछ बच्चों को क्रिटिकल रीजनिंग में दिक्कत होती है, कुछ बच्चों को लगता है कि शायद लीगल के एस्पेक्ट्स उनको बहुत अच्छे से नहीं आते। तो ऐसे जो भी चीज़ें हैं उनको आप अपनी स्ट्रेंथ से लेके वीकनेस तक की कैटेगरी में जल्द से जल्द डाल लीजिए। हाउएवर मैं फिर से कहूँगा, वीकनेस वो आपकी है, वो आपको पता है, एग्जामिनर को नहीं। इसीलिए ये गलती मत करिएगा कि ये सोचे कि चूंकि ये मेरी वीकनेस है तो एग्जामिनर ने जानबूझ के इस पे ही टारगेट किया होगा और मुझे बहुत कम जो है इसमें नंबर आएंगे। ऐसा कुछ नहीं है।
It is just that हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आप अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को अभी से आइडेंटिफाई करके रख लीजिए कि ये मेरी स्ट्रेंथ है और ये सेक्शन जो है वो मेरे लिए थोड़ा सा वीकनेस का पॉइंट है। अब जो आपके मन में सवाल होगा वो ये होगा कि sir order of attempting the questions क्या होना चाहिए? मुझे जो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं उसमें मैं पहले लीगल करूँ या करंट अफेयर्स करूँ या पेपर का जो फॉर्मेट है उसी के हिसाब से करूँ, तो क्या वो चीज़ हो सकती है जो मुझे यहाँ पर करनी चाहिए? तो उसके लिए जो सबसे पहला सजेशन जो है वो मेरी तरफ से आपको ये रहेगा कि order of attempting the examination के लिए आप इस चीज़ को इंश्योर करें कि आपकी जो स्ट्रेंथ्स है, ठीक है, आपकी जो स्ट्रेंथ्स है, यहां पर आप देख सकते हैं स्ट्रेंथ्स एंड जो आपकी वीकनेसेस है, इनको जिनको आपने आइडेंटिफाई किया है, तो ये सारी की सारी स्ट्रेंथ्स जो है उनको आप पहले केटर करें। फॉर एग्जाम्पल अगर कुछ बच्चे हैं उनको लगता है करंट अफेयर्स उनकी स्ट्रेंथ है, then I would suggest कि आप करंट अफेयर्स जो है वो पहले कर लीजिए। हाउएवर कुछ बच्चे होंगे उनको लगता होगा नहीं लीगल मेरा ज़्यादा स्ट्रांग है, तो आप अपने लीगल सेक्शन को पहले करें। कहने का मतलब आपको स्ट्रेंथ से लेके वीकनेस की तरफ जो है वो यहाँ पर जाना है। जो जो सब्जेक्ट्स आपको लगते हैं, लेट सपोज लीगल मेरा सबसे स्ट्रांग है, फिर उसके बाद मेरा करंट अफेयर्स है, फिर उसके बाद मेरा जो है इंग्लिश है, फिर उसके बाद जो है मेरा सीआर है, एंड then last में जो है I would consider cutie. तो अगर इस प्रकार का आपका एक पूरा प्रायोरिटी लिस्ट बना हुआ है as per your strengths, so I would suggest कि आप पेपर को फिर इसी पर्टिकुलर क्रोनोलॉजी के हिसाब से करें। Why am I saying that? Because जैसे जैसे आप अपनी स्ट्रेंथ्स को केटर करेंगे तो आप अपने जो फियर ऑफ द एग्जामिनेशन है, जो एंजाइटी ऑफ द एग्जामिनेशन है, उसको आप ओवरकम कर पाएंगे। एंड चूंकि ये फियर, ये एंजाइटी, ये चीजें आप ओवरकम कर लेंगे, इसकी मदद से फिर क्या होगा सर, जो बाकी आपके वीकनेस वाले सेक्शंस हैं जो आपको थोड़ा सा तकलीफ पहुंचा सकते हैं, चूंकि आपका मनोबल, चूंकि आपका वहां तक जो है कॉन्फिडेंस इस प्रकार का होगा कि आप उन चीजों को कवर करने के लिए ऑटोमेटिकली बहुत अच्छे माइंडसेट के साथ पहुंच चुके होंगे। तो ये एक तरीका हो सकता है जो आप फॉलो कर सकते हैं। हाउएवर इसके अलावा अगर आपको लगता है कि नहीं, आपका माइंडसेट बहुत स्ट्रांग है, आपको लगता है कि आपको इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता, आपको सिर्फ ये चाहिए कि आपका जो है आ, आ, सारा का सारा अप्रोच जो है वो ऐसा होना चाहिए जो कि सबसे ज़्यादा टाइम एफिशिएंट हो, then वैसी स्थिति में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर कोई मुझसे पूछे कि मुझे मोस्ट एफिशिएंट टाइम के हिसाब से क्या चीज़ करनी चाहिए, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि क्या वो मेरी स्ट्रेंथ है या वीकनेस है या मुझे बनेगा या नहीं बनेगा, because I am not concerned about the mindset, I am just concerned about कि टाइम रहते मैं क्या चीज़ कर सकता हूँ। तो ऐसी स्थिति में उन बच्चों को मैं सजेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप करंट अफेयर्स करिएगा।
सबसे पहले करंट अफेयर्स करिएगा, क्योंकि करंट अफेयर्स एक ऐसी चीज होती है, ईदर you know it और you don't know it, तो उसमें जो है आपका ज्यादा समय यहाँ पर जाय-, जाया नहीं होगा। अगर आपको बनता है आप आंसर दीजिए, अगर आपको नहीं बनता है आप आगे बढ़िए, लेकिन एटलीस्ट जब आप ये कर रहे होंगे तो आपका एक सेक्शन कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंतर्गत खत्म हो चुका होगा, तो आपका माइंड इस चीज को प्रिपेयर कर चुका होगा कि मेरा एक सेक्शन ऑलरेडी हो चुका है, अब मेरे बचे हुए जो सेक्शंस हैं उस पर मुझे समय जो है वो व्यतीत करना है। तो आप क्या कर सकते हैं, करंट अफेयर्स कर लीजिए। उसके बाद अगर आपने मेरे से लीगल पढ़ रखा है तो आपको पता होगा कि लीगल सेक्शन हमारा स्ट्रांग है एंड हम ऐसा अपेक्षा कर रहे हैं, एक्सपेक्टेशंस हमारी ऐसी हैं कि जो हमने यहाँ पर प्रिपरेशन की है उन्हीं लाइंस पे हमारा एग्जामिनेशन होगा। एंड अगर उन्हीं लाइंस में हुआ तो आप सभी को पता है लीगल में आप और हम क्या करने वाले हैं, राइट। उसके अलावा let's suppose कि लीगल हो जाता है, करंट अफेयर्स हो जाता है, उसके बाद क्या किया जा सकता है? Then I would say कि आप इसके बाद चूँकि एक रीडिंग के मोड में आ चुके हो तो मुझे लगता है कि आप इंग्लिश या सीआर में से जो भी आप चूज करना चाहें उसके हिसाब से आप प्रोसीड कर सकते हैं। एंड लास्ट सेक्शन आप क्वांट रख सकते हैं, but quant is always optional to keep it over here. अगर आप में से कुछ बच्चे हैं जो क्वांट में थोड़ा सा कंफर्टेबल हैं, then I would say आप करंट अफेयर्स के बाद तुरंत यहाँ पर क्वांट रख लीजिएगा। उससे बेनिफिट ये होगा कि ज-, क्वांट भी ऐसी चीज़ है जो आप जल्दी से सॉल्व करके निकाल सकते हो, तो चूँकि वो जल्दी से सॉल्व हो जाएगा तो आप जब तक, अ, आगे बढ़ेंगे तब तक आपका करंट अफेयर्स और क्वांट ये दो सेक्शंस ऑलरेडी कवर हो चुके होंगे। And now you will be left with only the sections जो कि रीडिंग इंटेंसिव है, जहाँ पर आपको लीगल, जहाँ पर आपको इंग्लिश, जहाँ पर आपको सीआर, ये चीजें जो है वो पढ़नी होंगी, ठीक है। So this can be another approach. However कुछ बच्चे हैं जिनको ये सारी चीजें करने में थोड़ी दिक्कत होती है कि कौन सा पहले करें कौन सा बाद में करें, तो उस स्थिति में I would suggest ये सब चीजें मत सोचो, आप जो पेपर में पैटर्न दिया गया है आप उसके ही हिसाब से भी फॉलो कर सकते हैं, but again that is your choice, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं आगे। सर अगला जो सवाल आता है टाइम मैनेजमेंट में सबसे ज्यादा वो ये है, सर ओएमआर, ओएमआर को कब फिल करना है, क्या हम साथ-साथ करें, क्या हम जो है बाद में करें, क्या लास्ट के लिए इसको छोड़कर रखें। सी मैं out of my experience, out, out of seeing the experiences of the students who have been given examinations, I would never suggest कि आप जो है लास्ट के लिए छोड़ के रखें OMR filling. I would never suggest, क्योंकि क्या होता है लास्ट में जब तक आप पहुँचते हो तब तक टाइम ऑलरेडी बहुत कम बचता है, एंजाइटी लेवल बहुत ज़्यादा होता है कि बहुत कम समय है, मुझे पूरा का पूरा ओएमआर शीट भरना है। एंड उस स्थिति में आपने कुछ क्वेश्चंस लीव किए होंगे, आपने कुछ क्वेश्चंस जो है वो अटेम्प्ट नहीं किए होंगे। तो होता क्या है कि चूंकि आप जल्दबाजी में भर रहे होते हो तो एट टाइम्स ऐसी चीजें हो जाती हैं जहां पर ना चाहते हुए भी आप जो है गलत आ, आ, ज, जो गलत जो आपका सर्कल है उसको आप फिल कर लोगे, पहली चीज। या फिर जो सर्कल आपके द्वारा फिल नहीं किया जाना चाहिए था, जो क्वेश्चन नंबर आपको छोड़ दिया जाना चाहिए था, आपने उसको भी फिल कर दिया। अगर ऐसी स्थिति होती है जहां पर आपने जो नहीं करना चाहिए था उसको भी फिल कर दिया, देन ट्रस्ट मी गाइस, उसके बाद तो समझिए कि पूरी की पूरी बर्बादी है, क्योंकि उसके <laughs> बाद जो नीचे के सारे नंबर होंगे ये आपको भी पता है कि वो किस तरीके से आपने मार्क कर रखे होंगे, कहीं का आंसर कहीं होगा। तो this can not be less than a disastrous situation for you. इसलिए what I would suggest is कि आपके पास दो ऑप्शंस है। एक, जहां पर आप क्वेश्चन जो कर रहे हो उसको तुरंत तुरंत आप ओएमआर शीट में भरते जाइए, पहली कंडीशन ये है। दूसरी कंडीशन ये है, आप क्वेश्चन जो कर रहे हैं उस पूरे के पूरे एक पेज होता है, लेट सपोज आपको जो है क्वेश्चन पेपर मिला, उसमें ये कुछ इस प्रकार का पेज है, राइट। तो जैसे ही आप टर्न करने वाले हैं, टर्न करने से पहले इस पेज में जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको आप यहां पर ही फिल कर लीजिए। आप दूसरी स्ट्रैटेजी इसको जो है मान सकते हैं कि एक पेज में जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको एक बार में करिए और फिर उनको फिल करिए। तीसरी स्ट्रैटेजी जो आप कर सकते हैं वो ये है कि वन पैराग्राफ वन पैराग्राफ पूरा का पूरा सॉल्व करें, उसके जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करें और फिर इसके बाद इस पूरे सेट का आप एक बार में ही यहां पर जो है इनपुट करें। ये जो है आपका लास्ट सोल्यूशन हो सकता है जिसकी मदद से आप एफिशिएंटली टाइम जो है वो बचा सकते हैं एंड ओएमआर जो है उसको भी आप सही तरीके से पूरी तरह फिल कर सकते हैं। ठीक है, सो आई होप आप सभी को ये चीजें समझ में आई होंगी। बट इसके अलावा मैं एक और सजेशन देना चाहूंगा। आप जब एग्जामिनेशन में जा रहे हो उसके पहले मुझे लगता है कि आपने बहुत सारे मॉक्स दिए होंगे। जब आपने मॉक्स दिए होंगे तो आपने ये ज़रूर आइडेंटिफाई किया होगा कि कौन से वो सेक्शंस हैं जिनमें आपको कम टाइम लग रहा है, कौन से वो सेक्शंस हैं जिनमें आपको ज़्यादा टाइम लग रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं लीगल की, तो लीगल सेक्शन में I know कि आपको जो है अगर पैराग्राफ्स वैसे ही आते हैं जैसे हमने प्लान किए हैं, वैसे ही आते हैं जिनके लिए हमने जो है यहाँ पर तैयारी की है, वैसे ही आते हैं जो हमने स्टैटिक और लीगल करंट अफेयर्स के सेक्शंस पढ़ रखे हैं। तो जब आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर जाओगे, पैराग्राफ्स जो होंगे वो ऑब्वियसली आपको कैसे मिलेंगे, जो हमने ऑलरेडी पढ़े हुए होंगे। अब चूंकि हमने पढ़े हुए होंगे हमारे द्वारा वो सब्जेक्ट मैटर, तो आप ऐसी स्थिति में होंगे जहां पर आप उन पैराग्राफ्स को जल्द से जल्द डिकोड कर पाओगे। अब चूंकि आप उन पैराग्राफ्स को ज्यादा से ज्यादा डिकोड कर पाओगे और जल्द से जल्द, तो जो आपका ओवरऑल लीगल सेक्शन का टाइम पीरियड है वो कम हो जाएगा। एंड चूंकि आपका ओवरऑल लीगल सेक्शन का टाइम पीरियड कम होगा, तो इसीलिए अल्टीमेटली आप क्या कर सकते हैं सर, अल्टीमेटली आप उस टाइम पीरियड को दूसरे सेक्शन में जिसमें आपको ज़्यादा समय लगता है उसमें यूटिलाइज कर सकते हैं, राइट। तो ये बैलेंस बनाते आपको आना चाहिए और ये तभी हो पाएगा अगर आपने जितने भी मॉक्स दिए हैं उसके हिसाब से आपने प्लान कर रखा है एज टू कि आपको किसमें ज़्यादा समय लग रहा है और किसमें कम समय यहाँ पर लग रहा है। ठीक है, I hope I am clear with this. जी, इसी के साथ आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी बच्चों को एक इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा। अनअकैडमी जो है वो CLAT 2024 रैंकर्स रिवॉर्ड प्रोग्राम जो है वो लेकर आया है। रैंकर्स रिवॉर्ड प्रोग्राम के अंतर्गत अगर आपका रैंक 1 से लेकर 10 तक आता है तो अनअकैडमी आपको 2.5 लाख रुपीस तक का रिवॉर्ड जो है वो देगा। अगर आपका रैंक 11 से 50 आता है तो अनअकैडमी आपको 1 लाख रुपीस तक का प्रो-, अ, जो अवार्ड है वो यहाँ पर देने वाला है। अगर आपका रैंक 51 से 100 के बीच में तो गाइज आपको 50,000 रुपीस तक का रिवॉर्ड अनअकैडमी के द्वारा दिया जाएगा। और अगर 100 से ज़्यादा का रैंक है तो आपको Amazon vouchers worth rupees two point five K जो है वो अनअकैडमी के द्वारा दिया जाएगा। बट इसके लिए करना क्या है सर? कुछ भी नहीं, ये जो क्यूआर कोड है जाइए, इसमें एक फॉर्म आपको मिलेगा, उसको फिल करिए एंड फ्री ऑफ कॉस्ट आप अपने आप को इस चीज में रजिस्टर कर सकते हैं। साथ ही साथ उन सभी बच्चों के लिए जो कि अभी 11th class में हैं और वो चाहते हैं कि वो जल्द से जल्द इस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करें, तो अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है नॉलेज कार्निवल। जी हाँ, as per the knowledge carnival आपको सर 12 मंथ्स का CLAT और प्लस CLAT का प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन आप परचेज अगर करते हो तो आपको 4 मंथ्स का सीबीएसई का क्लास 11th का, ध्यान दीजिएगा सीबीएसई का क्लास 11th का plus and iconic subscription absolutely free जो है वो अनअकैडमी के द्वारा दिया जाएगा। बट इसको अवेल कैसे करना है sir? By using a code which is bar five. जैसे ही आप बार फाइव कोड का यूज करेंगे you will get to see the maximum discount. ठीक है, साथ ही साथ आपको बता देते हैं दैट 2025 के बच्चों के लिए एस लीगल बैच जो है वो ऑलरेडी लाइव हो चुका है। इसमें आपको CLAT, M H C T, AILET, SLAT, LSAT इन सभी एग्जामिनेशंस की तैयारी जो है वो करवाई जाएगी। करना कुछ नहीं है, आपको जाना है और एक कोड का यूज करना है, that is bar five. जैसे ही आप बार फाइव कोड का यूज करेंगे you will get to see the maximum discount. With this I would like to wish you all a very good luck. मुझे पता है आप जो है इस एग्जामिनेशन को डेफिनेटली क्रैक करेंगे and you will come out of the exam center with flying colors. With this, I am signing off. My name is Aditya Rai. I thank you all for being, being here and giving your precious time. With this, I would like to thank you again and at the same time, आप सभी को मैं ये कहना चाहूँगा कि सिचुएशन कैसे भी हो, याद रखिएगा कि आप जो है वो चीता हो यार, और आप तो ये एग्जाम क्रैक करके आओगे ही। Thank you guys.